Hello friends, welcome to stay update. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 5 मई 2020 के जो आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस रहेंगे, जो कि फ्रेंड्स आपके आने वाले हर upcoming examination point of view से इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट न्यूज के बारे में डिस्कस कर लेते हैं फ्रेंड्स, जो कि फ्रेंड्स आपकी जनरल अवेयरनेस के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। तो आप यहाँ पे न्यूज देख सकते हैं, रिसेंटली जो आपका फ्रेंड्स यूपीएससी की तरफ से अपडेट आया है सिविल सर्विसेज प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन 2020, जो कि फ्रेंड्स आपका होना था इसी महीने, वो फ्रेंड्स अब आपका पोस्टपोन हो चुका है लॉकडाउन की वजह से, क्योंकि आपका लॉकडाउन तीसरा फेज अभी चल रहा है, इसको देखते हुए एग्जामिनेशन पोस्टपोन हो चुका है। और जो न्यू डेट्स है प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन 2020 सिविल सर्विसेज की, वो फ्रेंड्स 20 मई 2020 को यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे डिक्लेयर हो जाएंगी। उसके बाद सेकंड न्यूज आप यहां पे देख सकते हैं, Russia to launch first satellite to monitor Arctic climate this year. Russia जो है पहली सैटेलाइट लॉन्च करेगा आर्कटिक क्लाइमेट को मॉनिटर करने के लिए, जो आपका आर्कटिक कॉन्टिनेंट रहता है उसके क्लाइमेट को मॉनिटर करने के लिए इसी साल रशिया जो है अपनी पहली सैटेलाइट को फ्रेंड्स लॉन्च करेगा। तो ये फ्रेंड्स आपकी इंपॉर्टेंट न्यूज रहेगी 5 मई 2020 के, जो कि फ्रेंड्स आपको पता होनी चाहिए आपकी जनरल अवेयरनेस के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपका 5 मई 2020 का रहता है, पहला क्वेश्चन जो कि आप यहां पे देख सकते हैं, रिसेंटली जो आपका यहां पे how many states have integrated with one nation one ration card system. तो फ्रेंड्स यहां पे आप पहले स्कीम समझ लेंगे कि one ration one ration card scheme क्या है। तो जैसे कि हर पर्टिकुलर स्टेट का अलग अलग राशन कार्ड रहता है, तो जैसे बिहार का कोई बंदा है वो तमिलनाडु में रहता है, तो इस स्कीम के अकॉर्डिंग तमिलनाडु में भी वो सेम राशन कार्ड से अपना जो राशन है फ्रेंड्स वो ले सकता है। तो यहां पे रिसेंटली 5 स्टेटों ने इस स्कीम को ज्वाइन किया है और टोटल अब यहां पे इंडिया में 17 स्टेट्स हो चुकी हैं जिन्होंने one nation one ration card scheme को इंप्लीमेंट कर दिया है। ये आपको याद रखना है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपका इंपॉर्टेंट ये रहेगा। कौन कौन सी आपकी वो 5 स्टेट है जिन्होंने रिसेंटली ज्वाइन किया है, वो फ्रेंड्स आपको डिटेल्ड में ब्लॉग में मिल जाएगी उसकी इंफॉर्मेशन। मैं आपको उस ब्लॉग का डायरेक्टली लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ये सभी हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, इनकी डिटेल इंफॉर्मेशन आपको डायरेक्टली वहां से मिल जाएगी। आप वहां से फ्रेंड्स अच्छे तरीके से पढ़ भी सकते हो इनकी डिटेल इंफॉर्मेशन, क्योंकि वीडियो में हमारे पास इतना टाइम नहीं रहेगा अच्छे तरीके से डिस्कस करने के लिए, केवल हम क्वेश्चन और आंसर के बारे में डिस्कस करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर 2 आप यहाँ पे देख सकते हैं, रिसेंटली जो यहाँ पे कोविलपट्टी कटलाई मिठाई पीनट कैंडी है फ्रेंड्स, इसको जीआई टैग मिला है, जो कि हमने कल भी दो जीआई टैग जिन स्टेटों को मिला है वो हमने डिस्कस किया था। तो, तो रिसेंटली पीनट कैंडी जिसको यहाँ पे ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला है वो कौन सी स्टेट में से है? तो आपको यहाँ पे याद रखना है तमिलनाडु। इससे रिलेटेड भी फ्रेंड्स आपको डिटेल्ड इंफॉर्मेशन ब्लॉग पे मिल जाएगी। थर्ड क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, recently A K Tripathi passed away due to corona virus, he was related to which field. तो एके जो आपके त्रिपाठी थे ये लोकपाल मेंबर थे, रिटायर्ड हो चुके थे, रिसेंटली इनकी डेथ हो चुकी है। तो किस फील्ड से ये बिलोंग करते हो आपको यहाँ पे याद रखना है, लॉ से ये बिलोंग करते हैं, लोकपाल के ये मेंबर थे लेकिन रिटायर्ड हो चुके थे। उसके बाद आपका फोर्थ क्वेश्चन आ जाता है, researcher from which institute has developed a portable device ECOV sense. तो आपका ये इंपॉर्टेंट रहेगा कि पोर्टेबल डिवाइस जो आपकी ECOV sense है किस इंस्टीट्यूट के रिसर्चर ने ये डेवलप किया। तो यहां पे आप देख सकते हैं NIAB यानी कि national institute of animal biotechnology. आप इसको अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं कि ECOV sense क्या है। मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा बता देता हूं। इस डिवाइस में क्या रहेगा, जो आपका सलाइवा रहता है उसका केवल 20 माइक्रोलीटर आपका सैंपल लिया जाएगा और उस सैंपल से आपका केवल 30 सेकंड में रिजल्ट आ जाएगा कि उस पेशेंट को कोरोना वायरस है या नहीं है। तो ये फ्रेंड्स आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, इसकी डिटेल इंफॉर्मेशन आप पढ़ सकते हो। उसके बाद फिफ्थ क्वेश्चन आपका यहाँ पे आ जाता है, which city has launched its first COVID nineteen testing bus recently. कौन सी सिटी ने रिसेंटली कोविड नाइनटीन की जो टेस्टिंग बस है वो लॉन्च की है, पहली टेस्टिंग बस है आपकी ये, तो आपको याद रखना है मुंबई ने। उसके बाद सिक्स्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यहाँ पे आ जाता है, which bank has released a collaborative song title हम हार नहीं मानेंगे। तो याद रखना है आपको किस बैंक ने ये रिलीज किया है collaborative song title, HDFC bank ने। ये आपको इंपॉर्टेंट रहेगा, ये आपका आ सकता है एग्जामिनेशन में आपके ये। उसके बाद फ्रेंड्स आपका सेवेंथ क्वेश्चन आ जाता है, which company plans to sanitize around 4000 police vehicles across the country. किस कंपनी ने रिसेंटली प्लान किया कि 4000 जो पुलिस व्हीकल है पूरी कंट्री में उनको सैनिटाइज करना है। तो प्लान आपको यहाँ पे याद रखना है एमजी मोटर इंडिया ने किया है। ये कंपनी आपकी ब्रिटिश की ऑटोमोटिव कंपनी है, तो आपको यहाँ पे कंपनी का नाम याद रखना है, ये भी आपका डायरेक्टली फ्रेंड्स एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आ सकता है। उसके बाद फ्रेंड्स आपका एट्थ क्वेश्चन आ जाता है, what is the name of National Aeronautics Space Administration first Mars helicopter that is given by a 17 year old Indian origin girl. NASA का जो पहला मार्स हेलीकॉप्टर है जो कि 17 year old Indian origin girl ने दिया है उसका क्या नाम है? तो नाम आपको उस हेलीकॉप्टर का याद रखना है इनग्यूटी, और जिसने ये दिया है उसका नाम याद रखना है इंडियन ओरिजिन गर्ल है, 17 ईयर ओल्ड है, तो नाम उसका आपने याद रखना है वेनिजा रूपानी। तो ये भी फ्रेंड्स आपका इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो फ्रेंड्स ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 5 मई 2020 के, जो कि आपके आने वाले हर अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। Thank you friends.